कि युदिष्टा ने पूछा बगवान आशार के शुकुलपक्ष में कुन से एकदशी हुती है उसका नाम हुविती क्या है किर्प्या ये बतलाईए बगवान शुकुलपक्ष की एकदशी का नाम शैनी है मैं उसका वर्णन करता हूं के महान, कुन्यमाई, स्वर्ग और मोक्ष प्रदान करने वाली सब पापों को करने वाली तथा उतम विरत है आशार सुकुलपक्ष में शैनी एकदशी के दिन जिनोंने कमल पुष्ब से, कमल लोचंगागवान, विष्नु का पूचन तथा एकदशी का उतम विरत किया, उनन करता चाहिं करता है। जब तक आगामी कार्तिक की इकादशी नहीं आ जाती है। प्रक्षक अधुर बश्धू की पुन्य की करना करने में चत्रमुक ब्रमा जी भी असमर्द हैं हे राजन जो इस परकार भोग और मोक्ष परदान करने वाली सरवपा पहारी एकादशी के उत्तम विरत का पालन करता है पेजाती का चंडाल होने पर भी संसार में सदा मेरा पिरी रहने वाला है जो मनुष्य दीपदान पलाश के पत्ते पर बोजन और विरत करते हैं वो इस चत्रमास के तित करता है वो मेरा पिरी है चत्रमास में बगवान विश्णु सोय रहत है इसलिए मनुष्य को पहुनी पर शेहन करना चाहिए सावन में साग पादों में दही वार में दूद और कार्थिक में डाल का त्याक कर देना चाहिए जो चोव मासे में ब्रहमचरे का भालंग करता है परमगती को प्राप्त होता है फिर राजब एकादशी के विरत से मनुष्य सब पापों से मुख्ट हो जाता है के लिए विरत रखने योगे हैं अन्य मासों की किर्शन पक्षिय एकादशी विरत नहीं रखें परEND नहीं रख सकते तो कोई बात नहीं परन्तु इन चैनी और बोद शैनी एकादशी के बीच की जो भी एकादशिया है इन पादश दरू रखना चाहिए सबी इकादशी की कि अग्वान विश्न की कि पौगा नहीं रहे सोभी क्यों पर आधिरा भी आधिर्वाइब्स